माननिय महानगर संग चालक जी, संग के अधिकारी गणा, आत्मी या स्वाइम सेवक बंदू, सज्जन व्रंद माता भगिनी. एक विशिष्ट परिस्थिती में आधुनिक तक्नीकी का उप्योग करके परदे पर ये हमारी भेट हो रही है. कोरोना की महामारी से सारी दुनिया जूज रही है, और उस बीमारी के साथ लड़ाई का एक अनिवारिया अंग है, घर में बंद रहना, सारे कामधाम बंद करके बैठे रहना, घर में बंद रहकर जितना हो सकता है उतना करना. तो हमारी संग के कई स्वाइंचों को लगता होगा, कि हमारी शाखाय अभी मैदान पर लगना बंद है, कार्यकरम बंद है, संग शिक्षा वर्ग प्रारंब हुए होते, वो बंद है, तो हमारा काम बंद है. लेकिन हम अपने अपने घर में बंद है, लॉक्डाउन कहते हैं, उसमें है तो भी जीवन तो चल रहा है, ऐसे संग का कार्य भी चली रहा है, नित्य के कार्यकरम बंद है, दूसरे कार्यकरमों ने उनकी जगह लिए है, ये संग के लिए भी और हम सब की जीवन के लिए भी सकते हैं क्योंकि जीवन मनुष्य का इसकी कल्पना क्या है तो सारी दुनिया मानती है और संगय में हम लोग मानते कि हम स्वयम अच्छे बने और अपने अच्छाई का उपयोग करके जग को अच्छा बनाएं दुनिया को अच्छा बनाएं पर अच्छा है और दुनिया के लिए कुछ नहीं कहता उसको भी लोग अच्छा नहीं करते हैं कि जीवन जीन या संग्य कारे के एक ही सिख्छे के यह दो पहलू है अपनी परंपरा में इसा कहते है के इकान्त में आत्मसाधना और लोकान्त में परोपकार और यहीं जीवन का सुरूप है यहीं संगार्य का सुरूप है तो अपने स्वहन से अधन कर रहे। मैदान परubers आतर हैं अन्हीं कर रहें अपने परिवार के साथ धर में कर रहे हैं लेकिन प्रार्थना करने का उनका समय निष्टित है उनके परिवार में उसमें प्रार्थना हो रही है अनेक प्रतिज्ञा करते होंगे कि नित्य्त शाखा के कार्यक्राम bakayım में अभी इतना ही करना à को इतना चलल रहा है बाकी कार्यक्रीम दुसरा बदल गया यह वह सेवा का कार्यक्राम है प्रचंदप्रमाण में जो सेवा चल रही उसको सब लोग देख रहे हैं और सारा समाज हमको प्रोच्छान भी दे रहा है प्रंद तो हमको ध्यान में रखना चाहिए कि ऐसा नहीं मानना चाहिए यही अपना कार्या है है कार्यक्रम अपना कार्या नहीं है सुधूअ मच्छा बनना और दुनिया को अपने प्रयास से अच्छा बनाना यह अपना कार्या है जीन देश में भारत से एक भिक्खु गए तथा गत के दह्म Creek करने के लिए कुछ वर्षे वहां काम करने के बाद उनको ऐसा लगा कि तथागत का एक चरित्र लखा जाए चीनी भाषा में वहां के जन्रता की लाप के लिए तो लिखकर तो तयार हो गया लेकिन उससों चापना है तो वहां उनके जो संपर कते उन सब लोगों से वो मिले उनसे धनी कठा किया बताया तथागत का चरित्र उससे चापेंगे और सारा धनी कठ्ठा होने के बाद छापने के लिए छाप खाने में वो हस्त लिपीद देना कल देनी है तो आज रात में बड़ा भूचा ला गया और बहुत से देहाद बहुत से शहर तहसनस हो गए तुरंत सेवाकारे में सब लोग लग गए तो पुस्तक के लिए जो धन लाया था उसका स्वाभावी कुपयोग लोगों की रहत के लिए हो गया वो धन समापत हो गया इसलिए सारा और रहत कार्य पूरा होने के बाद फिर से भिक्वो ने सबको बताया कि धन तो दिया था आप लोगों ने लेकिन वाइसे काम में हो गया खर्च तो और एक बार धन संकलन फिर से वाइसा किया फिर जब चाप खाने में जाना था उसके पहले के उस दियने एक बड़ी बाढ़ा गई फिर रहत कारी करना पड़ा सारा संकली धन उसमें व्याय हो गया फिर जाकर लोगों को समझाया लोग भी समझ गए तीसरी बार धन संकलन हुआ इस बार को यापति नहीं हस्तलीपी छापकाने में गई मुद्रित होकर किताब तयार हुई किताब का धुमधाम से प्रकाशन हुआ लोगों ने और उस किताब को बड़े श्रद्धा के चीनि भाषा में चरित्र की 3 आवरत्ति हैं कि लिखिच चरित्र एक चरित्रा सुरोप है लेकिन उस चरित्रका जो सन्देश है शे za हैं कि दुनिया की दुक्ख मुक्ति उसको आचरण में उसके पहले दो बार लाकी दिखाया गया तो वह भी उसको तकि आबती है कि ऐसे हम आज जो कर रहे हैं वो भी कार्यक्रम बदल के संग का ही कार्य कर रहे हैं इस भावना से उसको करना तो स्वाभाविक क्यों संग के लोगों के लिए नहीं सभी के लिए कुछ बाते स्पष्टो हो जाती है एक तो हम यह सेवा क्यों कर रहे हैं उसकी प्रेणा हमारी स्वार्थक ही नहीं है अपने अहंकार की तृप्ति आ अपनी किर्थी प्रसिद्धी के लिए यह नहीं करना है जो लोग सहयोगी बनना चाहते उनको जानकारी हो इसलिए कुछ प्रसिद्ध करना पड़ता है अपने कार्य की रचना में हम सबको सविस्तार वृत्त ठिक ठिक पता चले इसलिए उसको प्रकाशित करना पड़ता है लोगों को प्रेणा मिले इसलिए भी ऐसे कार्य में आने वाले अनुवों का लेखन प्रकाशन करना पड़ता है परन्तों अपना डंका बजारी के लिए हम यह काम नहीं कर रहे हैं हम काम कर रहे हैं यह अपना समाज है अपना देश है इसलिए इस स्वार्थ भय मजबूरी प्रतिक्रिया यह अहंकार इन सब बातों से रहित आत्मिय वृत्ती का परिपाक है यह सेवा और इसलिए इस सेवा में हम लोगों को निरंतर लगना है निरहंकार वृत्ती से लगना है श्रिय दूसरों को देना है और अब ही यह जो विशिष का आपति है उसमें जो सेवा करनी है उसमें लोगों का प्रबोदन भी करना पड़ता है कई बाते बताने का परिणाम तब ही होता है जब हम उसका पालन करते हैं और इसलिए कोरोना की महामारी के समय में अपने स्वास्थ को वो सुरक्षित रखने के जो जो नियम विहित है और हम लोगों को बताने वाले हैं उन सब का पालन पहले अपने को करना है वो पालन करते हुए भी हमको काम करना है घर के बाहर निकलना पड़ेगा लेकिन नियम बना है कि उसके लिए अनुमती चाहिए लॉक्डावन है तो अ छोटी बातों में भी सहज रखकर स्वयम उसके पालन का उधारन बनकर हमको लोगों को बताना है कि और हम यह कर सकते हैं महाबारी नहीं है उसने कहर मचाया है लेकिन उससे डर जाने की आवश्चता नहीं है डरने से काम नहीं होता डरने से संकट का बल जादा बढ़ता है अपना संतुलं कायम रखके मन में भैका लवलेश न रखते हुए ठंड़े दिमाग से कौन से उपाय करने हैं कैसे करने पड़ेंगे क्या-क्या करना पड़ेगा इसकी योजला बनाकर हम काम करते हैं तो वह काम येशस भी होता है आट्म विष्वास युक्त ऐसा अप्ना सुन योजित प्रयास करना है भयसे रहit होकर और सातत्य पुरुवक प्रयास करना है क्योंकि ये बीमारी नहीं है इसमें निश्चित क्या-क्या हो सकता है इसके अनुमान लगते जैसे इसे अनुमवाता है वैसे ही पता चल रहा है और इसलिए अब ये कितना चलेगा पता नहीं जल्दी से जल्दी समाप तो ये पूरा प्रयास हम करेंगे लेकिन जितने दिन उतने दिन पीडित लोगों को रहात देने के और ये बीमारी नव फैले उसके प्रयास जारी रखने पड़ेंगे बीच महीं छोड़ दिया तो यसस भी नहीं होंगे एक आदमी सब तरफ से कंगाल हो गया निराश हो गया उसको ऐसा लगा हम आत्मत्या करेंगे लेकिन कुछ उसके जैद में पैसा था कुछ दिन जीने का सामान उसके पास था तो उसको ऐसा लगा कि पहले इसको खर्चा कर देते हैं और बिल्कुल ही कफल लग होकर मर जाएंगे इसलिए बड़े शहर में गया कि वहां पर जुवा खेलेंगे और यह सारा धन उड़ा देंगे फिर मर जाएंगे लेकिन वहां जाने के बाद उसको पता जला कि उस गाओं के पास उस शहर के पास एक बहुत लंबी चौड़ी जमीन थी जिसमें मैंगनीज मिलेगा ऐसा लगता था इसलिए दो तीन माइनिंग कमपनीज ने वहां आकर खुदाई की धाई सो फिट नीचे गए लेकिन मैंगनीज मिला नहीं निराश हो गए इसलिए उसका लिना वो करने वाले थे तो उसको फिट की जमीन नहीं थी 500 फिट का लंबा चौड़ा गढ़ा गड़ा बना था उसको कौन खर देगा उस निलाम में कोई आया ही नहीं यहीं अकेला पहुचा इसलिए इसके जैब में जितने पैसे थे उतने में उसकी जमीन हो गई अब जो मज़दुर वहां काम कर रहे थे उनको उस दिन की मजदुरी कमपणी ने दे दी थी तो उन्होंने आके पूछा क्या करे काम अभी बंद रहें कि पाज़जे तक करें और बाद में छोड़े तो उसने आपने बन गया फिर से उसका जीवन बन गया उसने लेख लिखा हो मैंने पड़ा रिडोस डाइजस्ट में आया था कहानी अमरीका की है लेकिन उसका शीरशक था दिफरेंस बिट्विन दी सक्सेस एंड फेलिवर इस थ्री फिट के अंतर के लिए अपना सातत्य ख़दान मालिकों नहीं छोड़ दिया तो वंचित रह गए और तीन फिट और खोदने का दम इसने दिखाया तो इसको वैभो मिल गया कि इसलिएफसा सातत्य अपने प्रयासों में चलना चाहिए ऊपना नहीं चाहिए ठक करते रहना चाहिए सब के लिए करना हैं कि इसमे कोई भेद नहीं है जो जो इसके पीडित है वह हमारे अपने हैं भारत ने तो जिन दवाईयों के और निर्याट पर बंदी लगाई थी दुनिया की हित के लिए उसको हटा कर थोड़ा बहुत अपने तरफ लुक्सान लेकर भी दवाईया भीजी है जो मांगेंगे उसको देंगे क्योंकि यह हमारा स्वभाव है हम मनुष्व में भेद नहीं करते और ऐसे प्रसंगों में तो बिलकुल नहीं करते हैं जो जो पीडित है जिसकी जिसके आपशकता है उन सब की सेवा जितनी अपनी शक्ति है उतनी सेवा करनी है और इसेवा करते समय को इस परदा तो है नहीं अपनी किर्थी फराने के लिए दुनिया भर में काम नहीं कर रहें इसलिए जो इसकाम में लेगे उन सब को साथ लेकर उन सब के साथ रहकर काम करना है लोगों को जो बताना है वो बताएंगे लोगों से करवाना है करेंगे आधार उसका होगा अपनत्व की भावना स्नेह प्रेम वह अपने विवहार में दिखना चाहिए काम अच्छा होना चाहिए सेवा का काम है उपकार तो है नहीं हम अपने लोगों का काम कर रहे इसलिए उत्तम होना चाहिए प्रेम से होना चाहिए हनुमान जी के कारे के बारे में ऐसा वालमी की रामायन में कहा गया है देवों ने उनकी स्तुति की एक प्रसंग पर तब चार उनके विशिष्टों का उल्लेक किया दृती दृती मती और दाक्ष यहने दक्ष था सावधानी सावधानी आवशक है हम काम करेंगे लेकिन हम काम करते रहे इसलिए काम करते करते हम बीमार नहों जाए इसलिए आजकल आयुष मंतरा लेके द्वारा एक समर्थित काढ़ा है उसको हमने रोज पीना चाहिए बाकी मास्क लगाना अंतर रखना यह सारी बाते हाथ दोना अपनी मदद जिनको वास्तवित आवशक्ता उन तक पहुचे दूरत लोग भी रहते हैं दुनिया में वह हमारी मदद लेके चले न जाए इसलिए बहुत सावधानी पूर्वक सजगता से काम करना पड़ेगा कोई छूट न जाए जिसको आवशक है उन सब के पास मदद प सामान्य सूचनाय सबके लिए दी जाती है लेकिन कुछ विशेश भी परिस्थितिया रहती है उसमें उस प्रकार की रहत मिले ऐसा प्रयत्न करना पड़ता है और इसलिए लीक में चलते हुए भी लीक का विचार करने चल करकर चलना पड़ता है अनुशासन में चलते हुए भी अनुशासन इतना लचिला होना पड़ता है कि अपने सेवा के दाइरे में सेवा के लाभ लेने वालों में सब कि अवश्यक्ता जिनको है ऐसे लोग आ जाए कि फिर दुरूष्टी की बात है कि हम यह सब बताएंगे यह सब करवाएंगे तो आदते भी लोगों के ठीक रहें आदते ठीक न रखने के कारण भी यह बीमारी आती है कि तो यह अनुभों लोग ले रहे हैं अब उनकी मनोभुमि का तैयार है तो हमने अच्छाई का परचार प्रसार भी लगे हाथ करते रहना चाहिए यह केवल कार्यकरम नहीं है इस मे से हम लोगों के जीवन को सुरक्षित कर रहे हैं और लोगों के जीवन को गड़ भी रहे हैं अपने पवित्र समाज का सवरक्षण और सरवांगिन उन्लती यह हमारी प्रतिद्न्या है है और इसलिए उस द्रुष्टी को ध्रक Watts highly है और धरती रखना है कितने दिन कितने दिन ऐसा करने होगा जब पूरानी होता तब तक करते रहना सतट करना है ऐसा करते रहना और एसा करते रहते समय यह जैसे गुण है हनुमान जीक से वैसे विदुर नीती में बात बताई है दोशों को टालने के जिस पुरुष को अपना वैभव चाहिए अपना विजय चाहिए अपनी खुशाली चाहिए उसको छे दोशों का हनन करना पड़ता है उनको दूर करना पड़ता है कौन से है निद्रा तंद्रा भयक क्रोध आलस्यम दीर्गस उत्रता काम की नहीं है तत्परता चाहिए जब उपस्थित होता है भारत का इस सारी बीमारी के दोर में काम बहुत अच्छा हो रहा है इसका पहला कारण है कि तत्परता पूर्वक सारी उपाय योजनाये यहां के शासन प्रशासन ने लागू की और उतने ही तत्परता पूर्वक समाज के बहुत बड़े आउशन ने उसको अमल में लाया तो आलस्य नहीं किया दिर्गस उत्रता नहीं दिखाई इसको ध्यान में रखना चाहिए वो तत्परता अपनी कायम रखनी चाहिए निद्रा तंद्रा यहने असावधानी काम करते करते धुन लग करते हैं उसको तंद्रा कहते हैं दुन लगना अच्छा है लेकिन तंद्रा अच्छी नहीं क्योंकि उसमें विचार नष्ट होता है सोच समझ के सजग रहकर एक एक कदम डालते हुए काम करना और भया और कुरोध को टालना लोगों को भय लगता है कि हमको क्वारंटाइन में डाल ले चुछुपने का प्रयास करते हैं लोगों को कुछ नियमों में बान दिया तो लोगों की ऐसी भावना होती है कि हम पर कुछ प्रतिवंदर आ रहे हैं अब संगय ने अपने और मार्च में ही तैय करके जून अख अखिर तक सारे कारिक्रम बन कर दिया लेकिन किसी किसों को लग भी सकता है कि सरकार हमारे कारिक्रम पर प्रतिवंदर कर रहे हैं इस निमित और भड़काने वाले लोगों की कमी नहीं है उसके कारण कुरोध पैदा होता है कुरोध के कारण अविवेक होता है फिर आप लेने वाली ताकत है और वो प्रयासरत है जिस प्रकार इस कोरान के बीमारी का फैलाव अपने देश में हुआ है उसमें एक कार्ण यह परंतु दो बाते दहन में रखनी चाहिए जैसे इन सब का पालन सकारात्मक भाव से करना इस पर क्रोध नहीं करना इससे डर नहीं मन में रखना वैसे अगर किसी ने भयवश या क्रोध वश कुछ उल्टा सिधा कर दिया तो उस सारे समूहों को ही एक माप में लपेट कर उससे दुरी बनाना यह ठीक नहीं है Iraq ये सिर्वत्र दोश रखने वाले लोग होते हैं सामार्यो लोगों के मन में कुछ आ सकता है था सामान्य लोगोंने समने यह कबरदारी लेनी चाहिए कि यह अपने में देश का विशह हैं देशित का विशह इसमें हमारी भूमी का सहयोग की ही होगी कभी भी वीरोत की नहीं हो कि मन में किंतु परनतु है उसका लाव लेकर द्वैश क्रोत को भढकाने वाले लोग है उनके खेल चल रहे स्वार्त के कारण बहरत तेरी टुक्ले होंगे चलता है उनको चलता रहे इससे बचना ये लोग अपना कुछ बिगाड न ले इतनी सावधानी और इतना बल सजग जागरुत रखना लेकिन हमारे मन में इसके कारण प्रतिक्रियावस्क कोई खुन्नस कोई दुश्मनी होनी नहीं चाहिए भारत का 130 करोड का समाज भारत माता का पुत्र है अपना बंद्व है कि इस बात को दहांड में रखना चाहिए अ। भाया और तरफ से नहीं करना चाहिए और जो जो अपने अपने समुँ के समझदार लोग हैं नेतुर्तव करने वाले लोग है उन्हों ने इस से अपने अपने समों को बचाना चाहिए और ऐसे भयाय रो दावश होने वाले कुर्त्यों में हम लोग नहीं है हम लोगों को नहीं रहना चाहिए या अपने-अपने समाज को सिखांता ने छाहिए ऐसा नहीं करते तो तो क्या होता था है भारत के समाज सब्सक्राइब करना चाहिए कानून व्यवस्था को हाथ में लेना चाहिए ऐसा जब होता है तो पुलिस ने क्या करना चाहिए यह सारी बात है सोचनी की बात है ऐसे संकट के घड़ी में और ऐसे मन में कुछ किन्तु परंतु रहते हैं रह सकते हैं अपेक्षित नहीं है स्वाबाविक है लेकिन उनके चपेट में न आके हम लोगों को सारे भेग की स्वार्थ की प्रवर्तियों को अलग रखकर उनसे बचते हुए उनको उभरने न देते हुए देशित में सकार आत्मक बनकर ही आगे बढ़ना चाहिए भया क्रोध यह जो दो दोश है उसको टालना चाहिए उन सन्यासियों की हत्या हुई पिट-पिट कर माला लगया निरुपद्रवी लोग थे किसी का कोई अप्रा दोना नी किया नहीं था धर्म का आचरन करने वाले धर्म का आचरन फैलाने वाले थे मानों पर उपकार करने वाले लोग थे कि उसका दुख्खाम सबके मन में 28 तारीक को उनको श्रद्धान जली देने के लिए हिंदु धर्मा आचार्य स्वभा ने कुछ आवान भी किया है विशुवंदु परिशद ने जो कारेकम भी दिया है उसका हम सब लोग पालन करेंगे उनकी स्पूर्चि में अपनी श्रद् सकता नहीं रहेगी लेकिन जो अस्ताव्यस्त हो गया कि उसको ठीक करने में समय लगेगा हमने देखा है कहीं कहीं ऐसा हुआ भी है कि थोड़े से बंदन शीतिल होने के पाद एकदम भीड़ हो गई फिर से उनको तितर वितर करना पड़ा यह अविवेक हो सकता है समाज में सामान्य व्यक्ति को ऐसे समय में दिशा देने वाले लोग होने पड़ते हैं अब विद्याले खुलेंगे तो फिजिकल डिस्टन्स मेंटेन तो करना पड़े आने वाले समय में कई दिनों तक उसकी व्यवस्था कैसे होगी बताना भी पड़ेगा समाज के लोगों को इकठ पड़ेगा विद्याले में विद्याले के आसपास के परिसर में छोटी संख्या में क्लासेस लगा सकते क्या करके विद्याले की शिक्षा शुरू भी होगी और यह डिस्टन्स मेंटेन होगा बाजार वगर शुरू होंगे लोकिन लोग इस अंतर को कायम रखने का पालन कर कि अंतर रखकर अनुशासन से लोग चलेंगे इसके लिए चिंता करनी की आवश्चक्ता है याने राहत पहुचाने का काम शायत कम हो सकता है कि परन्तु फिर से यह बिमारी न आये उतावली न हो इसके लिए समाज को दिशा देने का काम हमको करते रहना पड़ेगा यह सारे काम होने हैं तो समाज में एक सद्भाव सदाचार सहयोग का वातावरन बनना चाहिए समाज के सारे जनमान्य लोगों को इकठा करके उनके द्वारा यह बात करवानी होगी समवाद रखना पड़ेगा अनुशासन पालन के बारे में स्वयम का उधारन और उपदेश उन लोगों को रखना पड़ेगा उसके लिए उनके साथ भी बात करनी पड़ेगी लोगों की शमता प्रतिकार शमता बड़े कई आयूरिदिक उपाय है योग है व्यायाम है तरह तरह के प्रणायाम है उपाय तो अपना स्वास्तमंत्रा लें भी बता रहा है और जगजग के चिकित्सक भी बता रहे हैं उसका नित्य नियमित आचरण करने का एक्रम शांत दिमाग से किसी भी भय याने पैनिक के चपेट में आते हुए जो करना है वो करता है ठीक से करना इस प्रकार का स्वभाव बनने के लिए कुटुम्ब में भी उस प्रकार के स्वभाव का समस्कार होना चाहिए इसके हमको प्रयास करने पढ़ेंगे और प्रयास में व बोड़ना पड़ेगा और सब का सहयोग जुटाना पड़ेगा कि यह बीमारी पहली बार आई है इस प्रकार की सारे दुनिया में एक साथ शायद ही पिछले और कुछ शतकों की इतिहास में विश्वा पहली बार ऐसे संकट का सामना कर रहा है तो संकट तो है और हम लड़तों रहें लेकिन यह संकट कुछ तिका भी रहा है जैसे प्रदान मंत्री नहीं पिछले दिनों में कहा सरपंचों को कि यह संकट हमको स्वावलम्ब्यों की सीख दे रहा है तो कई ऐसी बाते भी आ रही क्योंकि यह संकट जाएगा जो अस्तावियस्त हो गया उसको यथावकाश हम ठिक कर लेंगे लेकिन इस संकट के अनुभाव में कुछ सत्य फिर एक बार उजागर होके हमार के जीवन की रचना को उसके अनुसार परिवर्तित करने का एक बड़ा काम एक तरह से राष्ट्र पुनर निर्मान का जो काम चल रहा है उसका अगला चरण तो उसको परिणाम में लाना पड़ेगा अब बहुत से लोग शहरों से चले गए अपने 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 गाउं में सबके वापस आएंगे क्या जो गाउं में रहे चाएंगे उनको रोजगार की व्योस्ता होगी जो वापस अपने काम पर आएंगे उन सबको काम देने की उद्योगों की या उनके मालिकों की स्थिती होगी क्या क्योंकि उनके भी सारे कारोबार ठप पड़े ऐसी अवस्था में इनका रोजबार गार भी कायम रहे और उस समय के सीमित साधनों में सब चल सके इसके लिए सबको कुछ न कुछ छोड़ना पड़ेगा उसके लिए मन की तेयारी करनी पड़ेगी समझदारी बरतनी पड़ेगी उसका भी उपदैश करना पड़ेगा उसको भी समझाना पड़ेगा और अगर श्वावलंबन ये इस अपत्ति का संदेश है तो श्वावलंबन में अपना स्व क्या है उस्व आधारित तंत्र का अवलंबन हमको करना पड़ेगा कम उर्जा खाने वाला रोजगार मुलक परियावरन को न विगाड़ने वाला ऐसा विचार हमारे ही पास है उसके आधार पर एक युगानुकूल रचना अपने अर्थनीती की अपने विकास नीती की अपने तांत्री की की हमको करनी पड़ेगी आधुनिक विज्ञान के आधार पर इसमें जो जो अध्यतन साहयक होता है वो लेते हुए परंपरा के आधार पर जो आज सुसंदर भी थे इस संकट के कारण फिर से एक बार हमको याद आ रहा है उन दोनों को मिलाते हुए हमको एक नए के विकास के मॉडल का निर्मान करना पड़ेगा हमको करना पड़ेगा यहने कोन करेगा शासन को विचार करना पड़ेगा प्रशासन को विचार करना पड़ेगा लेकिन मात्र इन दोनों के करने सी नहीं होता समाज को भी इसमें कुछ करना पड़ता है समाज को स्वका उलंबन करना पड़ेगा यहां की बनी वस्तुवे जहां तक संभवे उनी का उप्योग करेंगे यहां जो बनता नहीं बिना उसके जीवन चलता है तो बिना उसके चलाएंगे जीवन के लिए आवश्चक है तो अपने शर्तों पर लेंगे कम से कम उप्योग में चलाएंगे ऐसी बहुत सी बाते अपने नित्य ववार में लानी पड़ेगी अपने अपने व्यक्तिगत और पारिवार के व्यवार में हम लोगों को स्वदेशी का आचरन करना पड़ेगा स्वदेशी का आचरन करने के लिए स्वदेशी के उतपाधन उपलब्ध करने पड़ेगे और स्वदेशी के उतपाधन उतकुरुष्टता के मामले में बिलकुल उन्नीस नहो ऐसी गुनवत का उतपन न करनी पड़ेगी उद्योजक निर्माता कारीगर सभी को इसके बारे में सोचना पड़ेगा और समाज को स्वदेशी पर दुढ़ों होना पड़ेगा विदेशों के उपर अवलंबन नहीं होना चाहिए ऐसा हमको समर्थ रहना पड़ेगा उसी प्रकार हमने अनुभो किया अब जो बाहर निकल कर नदियों को वगरे देख सके वो बताते हैं लेकिन हवा का तो हम सब लोग अनुभो कर रहे हैं कि परियावरण बहुत मात्रा में शुद्ध हो गया क्यों शुद्ध हो गया क्योंकि कुछ ख्रियाकलाब बंद हुए ज शुद्ध हों कौन से ऐसे करियाकलाब कम से कम हम कर सकते विना उसके काम भी चल सकता है इसका विचार हमको करना पड़ेगा पानी का उपयोग ठीक से पानी का संवर्धन संवरक्षण वुरुक्षो pregunt संवर्धन संवरक्षण और प्लास्टिक से मुक्ति सवच्छाता का पा जैविक खेती आधिके आधार पर जीवन चलाने का हमको अभ्यास अपना करना पड़ेगा अभी जो अभ्यास रासाइनिक खेती आधिका है उसको बदलना पड़ेगा उसके लिए सारे समाज का बनाना पड़ेगा शासन की नीति वैसी बनेगी लेकिन जब तक समाज उस प्रकार चलता नहीं तब तक उसका परिणाम नहीं होता कुटुम्बा में भी हमको और इस प्रकार के संसकार करने पड़ेंगे बहुत दिलों के बाद जो भागदोर चल रही थी वो बंद हो गई तो अपने घर में रहने का सतत रहने का अनुबह बहुत लोगों को भिला और हमको भी अच्छा लगा इसके बहुत अच्छे हो ऐसा समवाज चलना जैसा अपना कुटम में वैसे समाज भी एक कुटम में समाज के विचार करने वाले लोगों में समाज का नित्रुत्व करने वाले लोगों में इस प्रकार का चलना चर्चा का चलना संसकार का नियमितता का प्रभाव होना अपने जीवन पर व्यक्ति के तोर सामुई इसकी चिंता हमको करनी पड़ेगी नागरिक अनुशासन के पालन में हम सबको तत्पर होना पड़ेगा जहां जहां उस अनुशासन का पालन लोग कर रहे हैं वहां कोरोना का उपद्रों कम है और जहां इस अनुशासन की आदत नहों होने के कारण गडबड हो रही वहां कोरोना की चपेट में अभी भी देश का कुछ भूबाग है और इसलिए उस अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता ने कहा है कि देशभक्ति का स्वतंत्र देश में रूप तो नागरिक अनुशासन का स्वयम होकर सारे नागरिक पालन करते इतने वह समझदार होते यही है लक्टर अंबिणकर साहब ने भी समिधान प्रदत्त करते समय जो भाशन सोंसद में किये थे उसमें इस प्रकार की कानून व्यवस्था नियम आदिका पालन करने पर बहुत जोर दिया गया है हमको अपनी इस आदत को औक ताजा और धारवाला करना पड़ेगा उसी प्रकार समाज में सद्भाव का वातावरण सोयोक का वातावरण शांति का वातावरण बर्नाना पड़ेगा शासन तो संसकार मूलक शिक्षा नीति जल्दी लाएगा लाना पड़ेगा उनको क्योंकि सारे काम शासन की नीति प्रशासन का नीति को धान में रखकर समाज को अपना मान कर अमल करने का तरीका और समाज का आचरण से सहयोग इन तीनों बातों के एकत्रा आने के बाद ही स्वार्थ मूलक से हटा कर देशहीत मूलक बनाएंगे शिक्षा जैसा संसकार देने वाली परिवर्तन अपने करेगी वैसे हम सब लोगों का व्यवार भी वैसा होना पड़ेगा बविश्य के लिए भी यह संकट बहुत कुछ बता कर जा रहा है उसका विचार करके हमको मैं मानक का विचार करते हुए उसको आचरण में लाना पड़ेगा हम सब लोग मिलकर आत्मविश्वास से इस अपने देश और अपने समाज के अपनत्व को मन में रखकर इस देश को इस संकट से निकाल कर सारे विश्व की मानवता का नेत्रुत्व करने वाला देश बनान के लिए आत्मविश्वास पूर्वक प्रयत्नों का परिश्रमों का सात्य अपने करतुर्त्व में रखकर फिर एक बार हमको सक्री होना पड़ेगा इसकी आवच्चक्त है हमारी भूमी का विश्व में और अपने देश में हम सब की यही है कि इस संकट को आउसर बनाकर हम एक नए भारत का उत्थान इस सारे संकट को आउसर बनाकर उसमें से करे ऐसी हमारी भूमी का हो इसलिए जो मेरे विचार में आवश्चक बाते मुझे लगती थी वह मैंने आपके सामने रख दी है संग के सारे स्वयंसियों कैसा सोचते ही है और ऐसा करेंगे ही परंतु पूर्ण समाज में सभी को ऐसा होने की आवश्चकता है इतनी एक बात को मैं आपके सामने रखता हूं और अपना यह निवेदन पूर्ण करता हूं धन्यवाब